इसे क्या बैठे हो उठो ओफिस नहीं जाना जाना तो था जाना है तो जल्दी उठो नहा कर आओ इतने ठंडे में कौन नहाएगा नहीं नहाता पिछले दस दिन से नहीं नहाया है जाओ नहालो दिखता नहीं दस दिन से मौसम कितना ठंडा है ठंडा जा गरम चाय बना कर ला पता नहीं अपने आपको क्या समझते हैं, मेरी तो सुनते ही नहीं है एक दिल प्यार से बात नहीं करते, समझ भी नहीं आता क्या करूँ मन करता है माय के चली जाओं जब देखो नहने के पीछे पड़ी रहती है क्या बत्तमी जी है? आप नहने से डरते क्यों हो? बेटा काईदे में रहो अगर दिमाग गरम हो गया, उल्टा लटका कर फिरिज के ठंडे पानी से नहलाऊंगा क्या बत्तमी जी है? क्या हुआ? क्यो डाट रहे हो बच्चों को? चाई! क्या? अरे चाई कहा है चाई? चाई पत्ति खतम हो गई है अगर चाई पत्ति खतम हो गई थी तो कल क्यों नहीं बताया? मैं आफिस से घर आते वक्त ले आता बोला तो था कल आफिस जाते टाइम मैंने बोला तुम्हारे पैंट की जेब में सामान की पड़्ची रखी है घर आते टाइम सामाल लेके आना लेके आए पड़्ची देखी नहीं भूल गया है जब दिमाग एक जगहे रहेगा तभी तो देखोगे अहाँ ठीक है भूल गया था क्या ठीक है अरे बोल तो दिया भूल गया था क्या भूल गया था अगर मेरी गलती होती अभी तक पूरा अगर अपने सर पर उठा लेते अब भूल गया था तो क्या करूं मर जाओं दिवार पर अपना सर पटक के फोड़ दू है पापा शांत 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 चप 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 मैं लेके आता हूं दुकान से चाय पत्ती मैं भी चलूंगा दुकान में हाँ हाँ कंधे में अंकल नमस्ते इतने ठंडे में नंगे क्यों घूम रहे हो यह हमारा श्टाइल है यह लेना है बोल एक पेकेट चाय पत्ती देदो और मुझे चोकलेट ला पैसे दे पैसे पैसे तो नहीं लाया हूं फ्री में देदो मुझे भी प्री में देदो तुम दोनों की बाप की द निकलो, निकलो, अंकल, फिरी में दे दो, बेटा फुटबॉल की तरह ऐसे उचा लूँगा, सीधे अपने घर पहुचेगा, मेरे भाई, चल चल, बाहर चल, अंकल, मैं सामने दुकान में सामान लेने गया था, तो वो दुकान वाले अंकल कह रहे हैं, आपकी दुकान से सामा मत लेना, बोल रहे थे, आप एक नंबर के कुट्टे हो कुट्टे, मैंने कहा नहीं, वो कुट्टे नहीं है, सही बोला तूने, बोल रहे हैं, नहीं, नहीं, कुट्टा है, वो कुट्टा है, कुट्टा है, कुट्टा है, टीन बार कुट्टा बोला, मुझे बहुत रोना आपको कुत्ता बोला। मैं कुत्ता नहीं हूँ, मैं उसे अभी बताता हूँ, मैं उसके हाथ पैर दोड़ दूँगा। अंकल, आप इतने बड़े दुकानदार और वाँ छोटा पिद्दी सा दुकानदार। आप उसके दुकान में जाकर लड़ाई करोगे। मैं कहके आता हूँ, बोलो, क्या कहना है। उससे बोलना तू कुत्ता, तेरा खांदान कुत्ता, बोल वहीं आके मारूंगा। अंकल, मैं सामने दुकान में सामान लेने गया था, तो वो दुकान वाले अंकल बोल रहे हैं, आपकी दुकान से सामान मत लेना। मैंने कहा क्यों नहीं लूँगा मैं तो लूँगा तो बोल रहे हैं आप गंदा, घटिया, बेकार और सड़ा हुआ सामान बेशते हो तो उसके बाद अंकल उसने आपको ऐसी ऐसी गालिया दी ऐसी ऐसी गालिया दी मुझे रोना आ रहा है अब आप सोच रहे होंगे ये क्यों रो रहा है क्योंकि आप बहुत अच्छे हो आपके बारे में कोई कुछ कहता है, मुझे रोना आ जाता है उसने मुझे गाली दी, उसने मुझे गाली दी आज तक किसी ने मुझसे तू करके बात नहीं की और वो मुझे गाली दे रहा है मैं उसे नहीं छोड़ूँगा अंकल आप इतने बड़े दुकानदार और वो छोटा सा दुकानदार आप उसके दुकान में लड़ने जाओगे मुझे हसी आ रही है मैं कहके आता हूँ बोलो क्या कहना है उसे बोलना कही दिखना मत वरना मैं तेरे हाथ पैर तोड़ दूँगा क्या कह दिया आपके बारे में अवे ऐसा भी क्या कह दिया उसने क्या कह दिया रोना रहा है क्या कह दिया अंकल क्या बोला जल्दी बता हाँ हाँ बताता हूँ पहले थोड़ा सामान ले लूँ हाँ क्या लेना है जल्दी बता एक पैकेट चाय पत्ती दे दो और इसको एक चोकलेट दे दो ये ले अब बता उसने क्या बोला उसने बोला हिम्मत है तो मेरी दुकान में आकर लड़ाई कर उसने ऐसा बोला उसने ऐसा बोला हट हट मैं उसे आज नहीं छोड़ूंगा हाँ हाँ जाओ जाओ उस दुकानदार को बहुत मारना बागाओ